कायत्री पीजी कॉलेज एवं कायत्री वीड़ा मंदीर उच्छ मादिमिक वीड़ाले सांचुर के ओनलाइन क्लास में आप सभी का स्वाकत है प्रिविधार्तियों नमस्कार आज की कक्षा में हम हमारी भारते राज्यवस्ता के अध्यार राजी व्यवस्ता संग सरकार के समा का अध्यन करें गया? जयाओ टेकहे पिछली कक्सा में हमने राज्य formulas के पारे में अध्यन किया थां जिसमें यह उस लिए किया था हमने है कि हमारी राज्य missionsन्वा किस्यां के सदन है किन देसों के ।u सदन से ही या प्रभावित है हमने बिटन के सविदान हमने अमडिका के सविधान से समझा कि बिटेन के House of Lords और अमरीका की सिनेट के समकष हमारा जो राज्य सभा है यह किसके गठन के समंदित जो मैतुपुर्ण सविधान सभा में जो चर्चा थी उसके समंद में हमने पिछली कख्षा में डिसक्रसिंग किया था आज की कख्षा में हम राज्य सभा के जो हमारे सविधान के अंदर जो गठन का प्रावधान है जो योगिता है जो कारेकाल है जो चुनाओ है इनके बारे में सब कुछ सभीधान में उलिक्त है उसका अध्यनम करने जा रहे हैं तो देखिए सबसे पहले हम सभीधान के कि आडिया है आक को समझना है ना अब कर बता है आतिकल 79 है जिसमें हमारी संसर का पुलिक्ट जिसमें इता हुआ इस वह जिसमें रातिस्ताव लोह सब दो स्वक्रम्ण करें नहीं तो एक आज हमारे नहीं पर दो समसे तो सब्रेह हमारा आपकर 80 है अधिक भी पॉच्छा गया है कि राइटे सब्सक्राइब का पार्बाद सब्सक्राइब किस अमिछेव में आप उसक्षट वह से याद करना है और अधिकल बिदेगी इसमें हमारे राइटे सब्सक्राइब को सब्सक्रा अधिकलों का पॉर्लिक जब्सक्राइब लेकि कि वर्तमान में 250 है वर्तमान में 260 है अब अब सभी ऑचन को 215 ही इसम यहां 205 है जलब वर 30 कर दा है 250 सेलों को जुना निए अबना कर दो भास heartbeat आपके वारा सेखों पर जो भी वैंकी राज्टाइब सर्दे करें उनका राज्टी वारा महोंन वोता है कि यह प्राइब विग्यान, कला, साहिते, खेर, खेर जगर, कला जगर, केंसे वो सबस्ब्स होते हैं जिल्मूर राश्वती हमारी राज्जे सभा में 12 दश्यों के उदर मुनमिल करते हैं इसलिए आप उस पुर्ष तोर से यह समझाना है कि बरत्मा में हमारी राज्जे सभा के सिर्णों किसे लिए 255 अतितर श्यों के कि रावा हैं दो सोपचास एक है की कि हैं कि चुना होता है उसमें से 233 लिए हैं राज्यों हैं उनसे की दो सु भूरमटी सद है चुना जीर कराते हैं और चार सद है वह हमारे कैससे पटर तैसमें कि कि नहीं पर दिल्ली दिल्ली आघिवाइए वट दुछिदी दिल्ली ये कि दुछिदी दुछ विट्षिदे हैं वह कितनी इंचिया इंसे जो सदे सब्सक्राइब कर दिया जाएगा तो आपको यह समझना है कि कुल हमारे राजी सब्सक्राइब कितनी है 250 वर्दमान में कितनी है में 245 में से 233 सेटों के चुना होता है 12 सेटों मनोनिव किया जाते हैं अब यह जो मनोनिव किये जाते हैं उपर हाउस पथार राज्य सब्सक्राइब तो उच्छ सदा यहां पर आप दूच्छ चैम्डर भी कह सकते हैं ठीक है यह इस पश्ट के एक बार वह इस पश्ट पर नहीं कि दोस्तों पुनपीज राजेसर राजेसर रोते हैं छहास सब्सक्राइब हमते हो हमारे कैंदर शाषिक यह यूटीज इनको कह सकते हैं यूदि पार बाराव में से जो चतोर्त पर अनुसुची है यानि फोर्ट सिड्यूल है उसमें हमारे सभी राजेसर राजेसराद में जो सीटों का आवड़नें वो किया गया है इसलिए आपको महत को प्रशना वर्भ वरता है कि सभीधान की जो चोती अनुसुची है इसमें राजे अमेर्णा की तरह बिल्कुल सभी राज्यों को समान पृति नीदितु भी गिया गया है, हमारे यहां पर जो पृति नीदितु दिया गया है, राज्य सबा में, वो केवल जन सिंग्या के आदार पर पृति नीदितु दिया गया है, कहना गतार प्रेया, जिनकी जन सिंग्या जादा है उनको जादा सीटे मीलिए जिनकी जञेसिया कम हैं तो सिटो का आवन जञें के आधार पर किया जय को अधार spielen अमेरिकां की तरह सबी Gurbia छोटा हो बढ़ा हो तो डूस वा दोब होता है अमेरिका में इसा हमारे पर बिल्कुल नही है यह बात आपको इस पुष्ट तोर से समय नहीं है, ठीक है, मैंने आपको क्या बताया, अनुचेद अस्ती में राजे सवा के गठन से समधित प्रावदा नहीं है, राजे सवा के जो सदेशों की संख्या है, केरी बार बच्छों में कन्फिजर होता है, इसलिए आपको सदेशों की संख्या है, उस में से 245 में से 233 का चुना होता है, 12 सदेशों को मनोनित किया जाता है, और जो मनोनित की जैने वाले सदेशे हैं, वो प्रायर साहितिय, विग्यान, काला, समाथ सेवा और खेल जगर से जुड़े जो महानस्तिया हैं, उनका मनोनित या मनोनित र पूरा पूरा आवंटन किया गया है बाद कंप्लिट पिर आगर आपसे कभी प्रशन पुछ जाया कि जोर्ण सवा में राज्यों के लिए जो से लिए सब्सक्राइब कितनी हैं तो दोसुंबूर्टिस राज्यों की हैं चाहर हमारी उटी उनिंट र इसके बाद में अब हम समझते हैं कि हमारी जो राचे सभा उच्छ सदन है उसमें जो सदेशिय बने की योगीता निधारिक कीए हमारी सभी धान में वो क्या है तो आप सभी को पता है पिछली कक्षा में पढ़गी भी आएं एक फिर भी में एक बार कुना आपको रिपेट प नागरिक होना चाहिए दूसरी उसकी आयों कम से कम तीस वर्स से कम न भूद हो जो भी सद्रेश से बनना चाहता है राज्य सभा उसकी जो आयों वह तीस वर्ष से बिल्कुल कम नहीं होनी जी नियुंतम तीस वर्ष की आयूं दिधारें पर नहीं हो अधार किसी भी लाग के पद पर नहीं होना चाहिए अगर लाग के पद पर है तो इसको इस्तिपा देना होगा और फिर सरश्यता गरण करनी बढ़ेगी समझ गया यह हु चौति जो योगिता है वो यह है कि जो भी पट्यासी यानि उमिद्वार जो है वो दीवालिया विक्रित मस्तिक्ष वाला नहीं होना चाहिए अथा कह सकते हैं कि दीवालिया और विक्रित मान सकता है विक्रित मस्तिक्ष का वो वैक्ति नहीं होना चाहिए स्वास्त मांचि वाला वेक्ति होना जुरूरी है और और भी इसमें ये प्राधान है कि अगर समय के साथ जुरूर कोई है तो यह संसत किसी कानुन के दोर को योगीत निधरित कर दे तो वो कर सकती है बात इसपष्ट हुई मैंने आपको पहले सबसे पहले क्या इसपष्ट किया है कि अगर सब्सक्राइब करें अगली जो है कि वह सबनने से पहले पहले लाग के पद्धारन नहीं कर सकता है अधार इसपष्ट किया सकते हैं किसी भी लाग के पद्ध पर नहों पर जो पत्याशी है वह दीवाले या विक्रित मान सेकता वाला नहों तथा यदि हमारी संसत को नई योगिता कानुं के द्वारा निधारित कर सकती है तो यह तो है अगला समझते हैं कारेकाल कितना कारेकाल है कि राज्य सभाय कि इस ताइ सदन है कि भंग नहीं होते हैं लोग सभाई होती है कि भारत का एक संसत्टगा एक मात्र सदन राज्य सवा है वो कभी भी भंगनी होता है और इसका कारेकाल कितना होगा छे वर्स का होगा छे वर्स का कारेकाल है शेक्षियत हमारे यहां पर लोग सवा का पांच वर्स है विदान सवा का पांच वर्स है राश्वति उपराश्ट वर्स के लिए है लेकिन हम क्तों सबस्क्राइफ यह हैं। वो प्रती दोवर्ष्थ के बाद सेवा New don't बोब प्रती दोवर्ष्थ के बाद सेवा निव्रथ होंगे, कितने होंगे एक बटा तीन सदिशician, यानि जितने जो संख्या है, जितने फरीखाली होरह हैं उसके एक बटा तीच सदिेशे वो सेवा निवरित होंगे, जितने सेवा निवरित होंगे उतनी ने सदिशे चुन कर वापस आ जाएंगे, इसका तात्रह ओए हुआ कभी भी खाली नी होगीाуса कभी भंग नी होगा यह बात आपको इससा प्रति दो वर्ष के बाद में इसकी एक बड़ा तीस सदे से सेवा निवरत होते हैं तो उतने चुनाओं के द्वारा ने सदे से चुनकर आ जाते हैं तो आप समझ सकते हैं कि जितने रिचार्ड हुए उतने ने वापस आ जाते हैं तो यह खाली होई नहीं सकता है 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 यह बात है आपको समझने हैं लेकि आफ वास और समझने हैं कि राश्ति के द्वारा जो मनोनिस देशे होते हैं राश्ति के द्वार्वर्वनी बैबें होते हैं अब समझ सकते हैं माथ हैं राश्पती के धौरा 12 सदेशों महनोनित कर लो इस हिसी है करहा सक्षा करें अब यह कले पदादीकारी कौन होते हैं अब देखो बिल्कुल यहां पर इस परस्तों से बात को समझना अमरीका के जो वहां के जो अमरीकी कॉंग्रेस का साधन है सिनेट सिनेट के जो हाड हैं वह होते हैं अमरीका के उप्रास्टपती यहीं अमरीका के उप्रास्टपती वह वेता इसी आदाद पे तुल करें वहां के सिनेट के वहां है है परका से हमारी राजीसभा है हमारी उपरास्थ होती है भारत के बोह हमारी यह से अडिक है थिया है यह वहां से ववास्ता को स्कुष्रिकार किया है इस बात स्थीतित हुआ मैंने बताया कि अमरीकी सिनेट की तरह हमारे राजय सभा का जो सभापती होता है पदेन सभापती भारत के उपराश्च्पती होते हैं भारत के उपराश्च्पती के पास सामान में कालिंग जो कारे शक्तियां हैं वो केवल एक सभापती के तोर पर अपनी भुमी का निभाते हैं बुमी का आदा करते हैं इसमें राज्य सभा के सभापतितों के तौर पर ये बात को समझने हैं तो देखें हमारे सविधान के अनुच्छेद 89-1, 89-1 में इस फ़स्तों से लिखा गया है कि भारत का उपरास्पति राज्य सभा का पदेन सभापति होता है राज्य सभा अपने मैंसे किसी एक सदेशे को सभापति निर्वाचित करती है देखो भारत का जो उपरास्पति है वो हमारी राज्य सभा के पदेन सभापति वो सभापती को निर्वाचित करते हैं अथार अपने मेंसे किसी एक सभापती के तौर पर निर्वाचित करते हैं यह बात आपको इस परस्ट तौर पर समझ नहीं है मैंने क्या बताया मैंने यह बताया कि उपराश्पती पदें सभापती किसका होता है राज्य सभा का लेकिन हर समय उपराश्पती नहीं होते हैं स्लिस्ट का सत्र चल रहा है तो फिर उपheld राश्पती के लिए जो मारी राज्य सभा के सदैशे हैं, वो सदैशे आपसम मिलकर किसी एक सदैशे को निर्वाचित कड़ते और वो कहलाता है, उपसभापती राज्य सभा का, ठीक है? दूसरी बाद यह समझ दिए कि राजे सभा में सभापती उप सभापती को भारत की संचित निदी में से वेतन दिया जाता है भारत की जो संचित निदी है उसमें से वेतन दिया जाएगा उप्षभापती का इस्तान यदी रिक्त हो तो राषपती, राजेशभा के किसी सदेशयों अपने कर्ट्रों का पालं के लिए निव्ध कर सकते हैं देखो अगर उप सभापती का इस्तान खाली है उप सभापती अभी तक नहीं बनाए गए निर्वाजशिती नहीं हुए हैं तो राजपती राजे सभा के किसी भी सदेशों को उसका करते पाल्म करने के लिए निव्थ कर सकते हैं और उसको पिटा सिंद्धी के लिए तोर पर निव्थ कर सकते हैं और दास्पती दूसरा आपको यह भी समझना है कि राजे सभा के यह अपनी जो संचालन के लिए जो गनपूर्टी के आप सकता होती है वो होती है सदन की कूल सिंख्या के एक बटा दस सदेश्यों को उपस्तित होना अथात क्या सकते हैं कि हमारी जो र राजे सभा के कारे संचालन के लिए जो गनपूर्टी की न्यूंतम आप शकता है बात देता है वो पूल सिंख्या का एक बटा दस यानि कम से कम पचीस लोगों के आप शकता तो पढ़ेगी पढ़ेगी आईवास समझ में तब हमारी राजे सभा अपनी कारे संचालन कर सकत है इससे कम सदेश्य सिंख्या होने पर हमारी राजे सभा के संचालन नहीं होगी वह उस दिन का सथ्रो उस दिन का चुशेशन है वह एड्जॉन हो जाएगा इस्तगित हो जाएगा यह बात अपको इस परस्ट हो रहा है कि कुल सदेश्य संख्या का एक बटा दस गनपूर् अब आपको यहां पर यह संचना है कि जिस परकार से लोग सभाद देख्स और उपाद्स होते हैं उसी परकार में राजे सभा के सभावति और उपसभावति के लगबक सिंकक सब दोनों को माना जाता था तो यह हमने समझा हमारे राज्य सभा के गठन, सदेशोग योकिता, कारेका इनके बारे में अब देखिए चुनाओं के समन में प्रावधानों को समझ लेते हैं कि चुनाओं हमारे राज्य सभा के किस प्रकास से होते हैं आप समझ देखिए राज्य सवाव के जो चुनाव हैं वो आनुपातिक प्रतिनीदितों के सिर्धान के अनुसार होते हैं